Hello students, my name is Geetanjali Andheria, welcome to Step Up Academy. एक बात मुझे बताइए, बुद्धि और बल, ठीक है ना, शक्ति और बुद्धि, यदि दोनों की बात की जाए तो आप किसे कहोगे कि ये ज्यादा श्रेष्ठ है, ये ज्यादा बलवान है, या फिर इसकी महत्वता ज्यादा है? किसको आप बोलेंगे किसकी ज्यादा है, कौन अधिक बलवान है, किसका महत्व अधिक ज्यादा है? जो शक्तिशाली है, जो शक्तिमान है वो, या जो बुद्धिमान है वो? यदि मुझसे कोई पूछे तो मैं तो यही बताऊंगी कि बुद्धिमान व्यक्ति अधिक श्रेष्ठ होता है, वो अधिक बलवान होता है, बल्कि बलवान से भी अधिक बलवान होता है, क्योंकि उसकी बुद्धि बलवान होती है। देखिए, बुद्धिमान व्यक्ति अपनी बुद्धि का प्रयोग करके बड़े से बड़े बलवान को भी चकमा दे सकता है, क्योंकि बलवान अपने ही बल पर घमंड करता रहता है। कई कहानियां आपने ऐसी देखी होंगी जहां बुद्धिमान को श्रेष्ठता प्राप्त हुई है, बुद्धिमान को उच्च पद भी प्राप्त हुई है, बुद्धिमान के लिए तालियां बजाई गई हैं वहीं पर। अच्छा, और यहाँ पर एक बात मैं बताती हूँ कि विद्वान और बुद्धिमान तो दोनों में अंतर होता है। यदि आपने किताबों को, वेदों को, पुराणों को पढ़ा है, लेकिन आपके अंदर कोई भी संस्कार नहीं है, कोई मैनर्स नहीं है, कब बोलना है कब नहीं बोलना, कब हंसना कब नहीं, नहीं हंसना, कब आ, किसके सामने कौन सी बात रखनी है कौन सी नहीं, यदि इस बात के आप ज्ञाता हैं तो याद रखिएगा कि आप बुद्धिमान हैं। लेकिन केवल और केवल आपको किताबों का ही ज्ञान है तो याद रखिएगा आप विद्वान हैं। विद्वान होने के साथ साथ यदि व्यक्ति बुद्धिमान भी है तो फिर वो तो सोने पर सुहागा हो गया, अर्थात गुण भी हैं और वो भी श्रेष्ठ हैं। तो यहाँ मैं क्यों बात कर रही हूँ बुद्धिमान, शक्तिमान, बलवान, क्यों बात कर रही हूँ? क्योंकि कक्षा दसवीं में एक पाठ है Sanskrit में, shemushi का द्वितीय पाठ है बुद्धिर्बलवती। बुद्धिर्बलवती में क्या दिया गया है कि बुद्धिमान जो है, जो बुद्धि वाली है, वो हमेशा क्या होती है, बलवती होती है, वो हमेशा बलवान होती है, या बलवती स्त्रियों के लिए बोला जाता है, बलवान पुरुषों के लिए बोला जाता है। तो बुद्धिर्बलवती सदा, जो बुद्धि है वही हमेशा बलवती होती है, हमेशा, सदा मतलब हमेशा। तो ये द्वितीय पाठ है। कुछ तो यहाँ पर ऐसी कहानी, ऐसी घटना आपको बताई जाएगी जहां पर दोनों में जो अंतर है वो आपको अंतर समझ में आ जाएगा। देखते हैं आखिर बात किसकी चल रही है। तो सबसे पहले तो हम पाठ की प्रस्तुति जानते हैं कि पाठ कहाँ से अवतरित हुआ है, कहाँ से लिया गया है। प्रस्तुतः पाठः शुक सप्ततिः, प्रस्तुत पाठ शुक सप्ततिः इति ग्रंथ कथा ग्रंथात् संपादनम कृत्वा। ये जो पाठ है ये शुक सप्तति के कथा ग्रंथ से संपादित है, अर्थात लिया गया है। कृत्वा संगृतो अस्ति, वहां से संग्रहित है। अत्र पाठांश से यदि हम शब्द को तोड़ देते हैं तो यहाँ पर पाठ और यहाँ पर अंश से, तो क्या होगा, अस्य पाठान, अत्र पाठांश से, अत्र मतलब यहाँ, पाठ के अंश में स्वलघु पुत्राभ्याम, स्व मतलब अपने, लघु मतलब छोटे, पुत्राभ्याम दो पुत्रों के, सह मतलब साथ में। जहां पर सह का प्रयोग होता है उसके पहले तृतीय विभक्ति आती है और तृतीय विभक्ति पर यहाँ पर द्विवचन में भ्याम का प्रयोग होता है। तो अपने दो छोटे पुत्रों के साथ कानन मार्गेण, कानन अर्थात होता है जंगल, मार्गेण अर्थात मार्ग से, जंगल के मार्ग से, पितृगृहम पिता के घर को प्रति या पिता के घर की ओर गच्छन्त्याह जाती हुई बुद्धिमती इति। अब यहाँ पर बुद्धिमती और फिर छोटी और छोटी बड़ी तो इति, बुद्धिमती इस नाम की, इति मतलब ऐसा या इस या ऐसी, नामन्यः मतलब नाम की, नामन्यः में जो विभक्ति लगी हुई है यह लगने से यहाँ पर पंचमी और षष्ठी का प्रयोग है, लेकिन यह डिपेंड करता है कि यहाँ पर जो आपने वाक्य बनाया हुआ है उस वाक्य में पंचमी का प्रयोग होना है या षष्ठी का प्रयोग होना है। तो बुद्धिमती इस नाम की क्या आया, षष्ठी का प्रयोग हुआ की के आने से। नाम की महिला याह, महिला की, मति कौशलम बुद्धि का कौशल, प्रदर्शितम वर्तते, बुद्धि के कौशल का प्रदर्शन यहाँ पर बताया गया है, दिखाया गया है। सा पुरता समागतम सहमपि, वह पुरता सामने, समागतम आया हुआ, सहमपि शेर को भी, भीति भीतिम उत्पाद्य ततः निवारयति, मतलब सामने आए हुए शेर को डर के, डर को भी वो क्या कर देती है, डर का भी, भीति मतलब होता है डर, तो डर का भी वह निवारण कर देती है कि उनसे डरना नहीं है हमें। इयम कथा अर्थात यह कथा नीति निपुणयोः, नीति में निपुण, शुक सारिकयोः, यहाँ पर तोता सारिका दोनों के संवाद माध्यमेन, संवाद के माध्यम के द्वारा स द्विवृत्ते द्ववृत्ते विकासार्थम प्रेरित, यहाँ पर दोनों के जो विकास के लिए यहाँ पर प्रेरित किया गया है। शुक सारिका के माध्यम से यहाँ पर वृत्तांत है और उसके आधार पर यहाँ पर वर्णन किया गया है। देखिएगा आप पाठ, इसका अर्थ एक बार देख लेते हैं। प्रस्तुत पाठ शुक सप्तति कथा ग्रंथ से संपादित किया गया है। यहाँ पाठ के अंश में बुद्धिमती नाम की महिला अपने दो छोटे पुत्रों के साथ जंगल के रास्ते से पिता के घर की ओर जाते हुए अपनी बुद्धि की कुशलता का प्रदर्शन किया, जो सामने आते हुए शेर को भी डराकर उसका निवारण किया। इस कथा ग्रंथ में नीति निपुण शुक और सारिका की कहानियों के द्वारा अप्रत्यक्ष रूप से सद्वृत्ति का विकास किया गया है, मतलब अच्छी वृत्ति का, हमारे अच्छे अच्छे गुण का, अच्छे सोच का विकास यहाँ पर किया गया है।
अब यहाँ से हम चलते हैं पाठ की तरफ। पाठ में अब देखिए, अस्ति देवलाख्यो ग्रामः। अस्ति अर्थात है, देवलाख्यो अर्थात देवलाख नाम का ग्राम अर्थात गांव, तत्र वहां राजसिंह अर्थात राज सिंह नाम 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 का राजपुत्र राजपुत्र वसति स्म रहता था। एकदा एक बार, के नापी आवश्यक कार्यण, एक बार के नापी मतलब कुछ भी, आवश्यक कार्य से तस्य भार्या, तस्य भार्या तस्य मतलब उसका, उसकी या उसके, तो यहाँ पर तस्य किसकी? राज सिंह की। तस्य भार्या उसकी पत्नी बुद्धिमती पुत्र द्वयोपेता, पुत्र द्वयोपेता मतलब दो पुत्रों के साथ, पितुर्गृहम प्रति चलिता, पिता के घर की ओर चली। किसी बहुत जरूरी काम से राज सिंह की जो पत्नी है बुद्धिमती, वो अपने दो पुत्रों के साथ में पिता के घर की ओर चली। मार्गे गहन कानने, गहन अर्थात घने, कानने मतलब जंगल में, घने जंगल में, सा एकम व्याघ्रम ददर्श, वह एक बाघ को ददर्श मतलब देखती है। सा व्याघ्रम गच्छन्तम, वह बाघ को आता हुआ देखकर, अगच्छन्तम आ जाएगा, आता हुआ दृष्टवा अर्थात देखकर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ षष्ठी विभक्ति का प्रयोग है तस्य में। राज एकदा जो है एक अव्यय है। यहाँ पर यदि हम और आते हैं तो जो यहाँ पर आया था दृष्टवा, दृष्टवा में प्रत्यय है, वो भी कृत्वा प्रत्यय। आगे चलते हैं तो दृष्टवा में क्या है, कृत्वा प्रत्यय है। आगे बढ़ते हैं, धाष्टरयात पुत्रौ चपेट्या, जो आ, मतलब धृष्टता से, बड़ी गुस्से से, पुत्रौ चपेटिया, चपेटिया मतलब चांटे के द्वारा, दोनों पुत्रों को चांटे के द्वारा, ये फिर से हम पढ़ लेते हैं। वह उसने बाघ को आता हुआ दृष्टवा देखकर, धाष्टरयात मतलब बड़ी दुष्टता से, पुत्रौ चपेटिया पुत्रों को चांटा मारा, और चांटा मारते हुए प्रहृत्य जगात, चांटे का प्रहार करते हुए, जगाद मतलब है बोला, यहाँ पर नए शब्द का प्रयोग है जगात, बोला कथम एक एकैक शो, मतलब कै, कैसे, उन्होंने पूछा कि कैसे एक ही व्याघ्र भक्षणाय। अब यहाँ पर देखिए हम तोड़ेंगे शब्द को, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका कथम, और फिर आ जाएगा एक। कैसे एक ही व्याघ्र अर्थात बाघ, चीता, बाघ को भक्षणाय खाने के लिए कलहम कुरुथा, कलह मतलब झगड़ा, झगड़े को कर रहे हो। और उसने ये नाटक किया था, चांटे मारने का नाटक किया था कि क्यों तुम दोनों एक ही बाघ को खाने के लिए झगड़ा कर रहे हो, एक ही बाघ को खाने के लिए तुम दोनों लड़ रहे हो। तो क्या अयम एव, अयम एक, अब यहाँ पर क्या होगा, शब्द को तोड़ेंगे, अयम ये मात्रा यहाँ लगेगी तो बन जाएगा एक, चूंकि आधा सा लगा हुआ है तो एक कहा, तो अयम एकः ताव द्विभज्य, अयम यह एक है और तुम दो भज्य भोजन करने वाले हो इसके, भुज्यता मतलब तुम दोनों ही इसका भोजन करने वाले हो और ये केवल एक है। ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं वो प्रहसन मतलब नाटक चल रहा है। पश्चात अन्यो द्वितीयः कश्चिल लक्ष्यते, पश्चात मतलब बाद में, अन्यो वे दोनों, द्वितीय का मतलब वो कह रहे हैं बाद में तुम दोनों किसी दूसरे बाघ को लक्ष्य कर लेना, वहां पर उसको निश्चय कर लेना कि इसको खाएंगे, तो ये एक अकेला बाघ है, तुम दोनों इसके लिए लड़ रहे हो। आगे चलते हैं, कोई दूसरा अन्य, अन्यो द्वितीय मतलब दूसरा कोई दिखता है तब उसको हम लक्ष्य बनाएंगे, तब उस पर हम प्रहार करेंगे। इति श्रुत्वा, देखिए दृष्ट्वा श्रुत्वा क्या हो रहा है, कौन सा प्रत्यय है, दृष्ट्वा श्रुत्वा गत्वा लिखित्वा चलित्वा, सभी में एक ही प्रत्यय होता है और वो प्रत्यय होता है कत्वा। ठीक, तो इति श्रुत्वा व्याघ्रमारी काचिदियमिति मत्वा व्याघ्रो भयाकुल चित्तो नष्टः। इतना सुनकर व्याघ्र मारी अर्थात बाघ को मारने वाली, काचिदियमिति मतलब कोई ऐसी, मत्वा मतलब कोई ऐसी बाघ को मारने वाली है, ऐसा मतवा अर्थात मानकर, इसमें भी कत्वा प्रत्यय है। व्याघ्रो भयाकुल चित्तो नष्टः, बाघ का भय के कारण बिल्कुल बुद्धि क्या हो रही थी, नष्ट हो रही थी कि क्या किया जाए, यहाँ तो बाघ को मारने वाली जो हम सुनते हैं ऐसी कोई स्त्री आ गई है जो बाघ को मारेगी। तो जो बा, इसका बाघ का जो चित्त है, मन, वो एकदम काम करना ही बंद कर दिया, एकदम से बेकार हुआ जा रहा था, काम ही नहीं हो रहा था। यहाँ पर देखिए देवलाख्यो गांव है, वहां राज सिंह नाम का पुत्र रहता था। एक बार किसी आवश्यक कार्य से उसकी पत्नी बुद्धिमती अपने दोनों पुत्रों के साथ पिता के घर को गई। मार्ग में घने जंगल में एक बाघ दिखा। वह बाघ को आता हुआ देखकर ठिठाई करते हुए अर्थात प्ले नाटक करते हुए अपने पुत्रों को चांटा मारते हुए कहती है, क्यों पूरा पूरा बाघ खाने के लिए लड़ रहे हो? वो बाघ कैसा था, एक ही, यहाँ एक ही, तुम दोनों बांटकर खा लो, इसके बाद दूसरा कोई हम देखेंगे। उन्होंने कहा कि एक ही बाघ के लिए लड़ रहे हो, तुम दोनों को खाना है एक ही बाघ, कोई दूसरा फिर चल के देखते हैं और उसको लक्ष्य करते हैं। इतना सुनकर बाघ को मारने वाली जानकर बाघ नष्ट होने के डर से क्या हुआ, बाघ की बुद्धि भी नष्ट हो रही थी और बाघ नष्ट होने के डर से बुद्धि उसकी बेचैन हो रही थी। तो बाघ अब वो सोच रहा था कि अब तो ये हमको खा जाएगी। अब यहाँ से इसके आगे देखते हैं आखिर होता क्या है। श्लोक आता है एक, निज बुद्धिया विमुक्ता सा भयाद व्याघ्रस्य भामिनी अन्यो अपि बुद्धि मालोक्ये मुंचते महतो भयात। यहाँ पर क्या है, निज बुद्धिया अर्थात अपनी बुद्धि से विमुक्ता सा भयात, विमुक्त होकर मुक्त होकर सा भयात, वह डर से व्याघ्रस्य भामिनी मतलब बाघ के डर से, क्या ये क्या है, भयाकुल एकदम। अन्योपि बुद्धिमान लोक मुच्यते महतो भयात, मतलब एक अलग ही वो बुद्धि का क्या करती है, बुद्धि का प्रयोग करके अपने मुच्यते तो अपने डर को छोड़ देती है, अपना यहाँ पर डर पर काबू करती है वो। भयाकुलम व्याघ्रम दृष्ट्वा काचित धूर्ता श्रगाला हसान्य, अब भय से व्याकुल जो बाघ है उसको देखकर कश्चित मतलब कोई धूर्त अर्थात होता है दुष्ट, श्रगाल मतलब श्यार, जो श्यार है तो श्रगाल का अर्थ होता है श्यार। हसन्य हंसते हुए कहता है, भवान कुतः भयात पलायतः, आप कहाँ भागे जा रहे हैं। अब वो देखता है तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम श्लोक का अर्थ देखते हैं क्या है। वह रूपवती स्त्री अपनी बुद्धि से बाघ के डर से मुक्त हो जाती है। अन्य बुद्धिमान लोग भी बुद्धि से संसार के डरों से मुक्त हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर उन्होंने बोला है कि निज बुद्धिया विमुक्ता, अपनी बुद्धि से विमुक्त सा भयात, वह जो भामिनी मतलब सुंदर स्त्री, सुंदर स्त्री वह अपनी की बुद्धि से बाघ के डर से मुक्त हो जाती है। अन्यों अपि दूसरे भी बुद्धिमान लोके, लोके मतलब इस संसार में बुद्धि से मुंचते मतलब मुक्त हो सकते हैं महतो भयात, बड़े से बड़े डर से। जैसे एक बुद्धिमान स्त्री भी क्या हो गई, डर से, बाघ के डर से मुक्त हो गई, वैसे अन्य लोग भी बाघ के मतलब अन्य डरों से भी मुक्त हो सकते हैं। फिर भय से व्याकुल, जो व्याकुल था, भय से व्याकुल बाघ को देखकर कोई दुष्ट सियार हंसते हुए कहता, आप कहाँ भागे जा रहे हैं, किसके डर से आप रुक ही नहीं रहे, भागते जा रहे हैं। तो देखिए बाघ क्या कहता है फिर। अब बातें होती हैं व्याघ्र और श्रगाल के बाद मध्य में। व्याघ्र कह रहा है गच्छ गच्छ जम्बूक, जाओ जाओ जम्बूक, गच्छ मतलब जाओ, और ये लोट लकार का प्रयोग है। जब आपको ऐसा प्रतीत हो कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का हलंत नहीं है, विसर्ग नहीं है, ती ता अंति का प्रयोग नहीं है, तू ता मंतु का प्रयोग नहीं है, जब आपको इस तरीके से शब्द मिल जाए वहां पर लोट लकार मध्यम पुरुष एक वचन होता है। नोट कर लीजिएगा। गच्छ गच्छ जम्बूक, भागो भागो, जाओ जाओ जम्बूक, तुम अपि, त्वम अपि तुम भी किंचित गूढ़ प्रदेशम, तुम भी जाओ किसी गूढ़ बिल्कुल छुपे हुए गुप्त प्रदेश में, गुप्त क्षेत्र में, यहाँ मत रहो। यतो व्याघ्र मारीति या शास्त्रते श्रूयते, यतो व्याघ्र मारीति मतलब जैसे बाघ को मारने वाली को हमने कहाँ सुना है, शास्त्रों में सुना हुआ है। तया अहम हंतुम मारब्ध, वही मुझे मारने के लिए आ रही है। परम परंतु गृहीत कर जीवतो नष्टा शीघ्रम तदग्रता, परंतु गृहीत कर जीवतो नष्टा। अब यहाँ पर देखिए जो आपको एक शब्द का प्रयोग हुआ है, यहाँ पर मैं आपको सीधा पहले अर्थ बताती हूँ। देखिए, जाओ जाओ सियार हो गया, तुम भी किसी गुप्त स्थान पर जाओ, उसने बोल दिया। बाघ को मारने वाली जो शास्त्रों में सुनी गई जाती है उसके द्वारा वो मारा जाता है। अब यहाँ पर कर, कर का प्रयोग आया था, कर मतलब होता है हथेली, तो अपनी जान को हथेली पर रखकर शीघ्र ही आया हूं, वो भी क्या गया था, भागा था। तो मैं आपको कर का अर्थ बताना चाह रही थी कि आप देखिए कि यहाँ पर दिया हुआ है गृहीत मतलब ग्रहण करके, कर मतलब हाथ में, जीव तो मतलब जान को, हथे जान हथेली पर रखकर, नष्ट शीघ्र मतलब अपनी जान को हथेली पर रखकर समय को नष्ट ना करती हम शीघ्र भागे जा रहे हैं, इसलिए तुम भी जाओ। व्याघ्र शृगाल कहता है, व्याघ्र त्वया महत्व कौतुकम आवेदितम यत् मानुषदपि बिभेति। वो कह रहे हैं कि तुम्हारे द्वारा तो ये जो कौतुक है, ये जो जिज्ञासा, ये जो डर है, तो ये कह रहा है कि यत मानुषम, तुम मनुष्य से भी विभेसी डरते हो, तुम मनुष्य से डरते हो। व्याघ्र कह रहा प्रत्यक्ष मेव मया सा आत्म, देखिए सा आत्म पुत्र पुत्रौ एकैक सौ, प्रत्यक्ष ही, प्रत्यक्ष मेव अर्थात प्रत्यक्ष, प्रत्यक्षम और एव, तो प्रत्यक्ष ही मया मेरे द्वारा उसने अपने पुत्रों को मामत्तुम कलेहा मतलब अपने पुत्रों को मैं मतलब क्या है, माम मा, मामम मामम होगा और तुम, तो अपने पुत्रों को वह क्या कर रही है, मारकर कलह मानो चपेटिया, मतलब उन दोनों पुत्र जब झगड़ा करते हैं तो उनको चांटे से प्रहार करते हुए मैंने देखा है, मैंने स्वयं उसके पुत्र जो लड़ रहे थे खाने के लिए उनको मैंने चांटा मारते हुए उसको देखा है। तो जम्बो कहता है स्वामिन स्वामी यत्रास्ते स धूर्ता तत्र गम्यताम, यत्रास्ते मतलब जहां से, मतलब जहां सा धूर्ता वह दुष्ट है, वह औरत, वह दुष्ट औरत है, तत्र गम्यताम वहां चलो। व्याघ्र बाघ तो पुनः तत्र गतस्य सा, वह पुनः फिर से वहां से गतस्य सा सम्मुख सम्मुख उपेक्षते यदि तर्हि त्वया अहम हंतव्यमिति। तो कह रहे एक बार तव मतलब तुम्हारे द्वारा तुम पुनः वहां जाओ और वहां उसके सम्मुख हम चलते हैं, यदि आ, वो ऐसा कुछ करती है तुम्हारे साथ, तरही त्वा अहम हंतव्यमिति, तो फिर तुम्हारे द्वारा मैं मारा जाऊंगा। तो व्याघ्र क्या कहता है, शृगाल यदि त्वम माम मुक्ताम यासी, यदि तुम माम मतलब मुझको, मुक्ताम मतलब छोड़कर, यासी मतलब आते हो, तदा बेल अपि अवेला, तो वो समय भी तुम्हारे लिए असमय होगा। बेला का उल्टा होता है अबेला, बेला मतलब यहाँ पर, यहाँ पर वेला है, है ना, तो समय के लिए है वेला, तो वेला मतलब होता है समय और अवेला मतलब असमय, बुरा समय स्यात् होगा। यदि तुम कह रहे हो ना कि वहां पुनः चलो, यदि वो वहां कुछ करती है तो फिर आप मुझे मार देना, तो यदि तुम मुझे छोड़कर भाग गए तो सोच लेना वो समय तुम्हारे लिए बुरा समय होगा। ऐसा कौन बात कर, अब दोनों के मध्य बात करी, जम्बुक चाह रहा है कि एक बार फिर से ये घटना मैं देखूं। तो देखो पहला तो हमने पढ़ ही लिया था, फिर सियार क्या कह रहा था, बाघ तुम्हारे द्वारा बहुत आश्चर्यजनक बात है कि तुम मनुष्य से भी डरते हो। बाघ मेरे द्वारा प्रत्यक्ष देखा गया है कि वह अपने दो पुत्रों को झगड़ते हुए, जो मुझे खाने के लिए झगड़ रहे थे, खाने के लिए बोला था मैंने, खाने के लिए झगड़ रहे थे, उन दोनों को उसने चांटा मारा था। फिर देखिए इसी में हिंदी, सियार कह रहा है स्वामी जहां वह दुष्ट है वहां चलो, तुम्हारे फिर से वहां जाने पर, वो कह रहे फिर से वहां तुम जाओगे, तुम्हारे द्वारा यदि वहां जाया जाता है और यदि वह सामने ही रही तो तुम्हारे द्वारा द्वारा मैं मारे जाने योग्य हूँ, तो अगर वो सामने मिल गई तो आप मुझे मार डालना। बाघ कहता सियार यदि तुमने मुझे वहां छोड़ा तो तुम्हारे लिए वो समय क्या होगा, असमय होगा, अर्थात तुम्हारे लिए वो समय ठीक नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए एक बार पिछले में जाते हैं, वेला और अबेला की बात की गई है, मतलब यहाँ पर जो आप बात करेंगे ये किसकी बात होगी, ये विरुद्धार्थी शब्द होंगे। यहाँ पर ये लगा हुआ है मतलब यण संधि का प्रयोग होगा। फिर आगे हम बात करते हैं कि यहाँ पर और भी देखिए हंतव्या में तब्यत प्रत्यय की बात की गई है, कुछ कुछ शब्द हम बताते जाएंगे। मुक्तवा में मुंच धातु और कित्वा प्रत्यय की बात की गई है। आगे यदि हम बढ़ते हैं तो धूर्ता मतलब दुष्ट के लिए यहाँ तो नहीं, पर यदि और तरही ये अव्यय शब्द हैं, तो जहां जहां मैं ये बता रही हूँ वहां आपका ध्यान पहुंच जाना चाहिए कि जब तब्य लगा होता है तब प्रत्यय होता है तब्यत, जब कित्वा लगा होता है तब प्रत्यय त्वा लगा होता प्रत्यय होता है कित्वा। जब इस तरीके का आपको आधा अक्षर यह आता है वहां पर संधि होती है यण को। तो कुछ ऐसे हिंट होंगे जहां पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा और तुरंत आप पकड़ लेंगे कि यहाँ पर कौन सा प्रत्यय है, कौन सी संधि है। और हिंदी अर्थ हम इसका कर ही चुके थे, तो हम बढ़ते हैं इससे आगे। अब जम्बुक क्या कहता है, यदि एवं तरही मां निज गले बद्धवा, यदि एवं तरही मतलब यदि और भी यदि तो फिर माम निज गले, मुझको निज गले अपने गले में जम्बुक कह रहा है बांध कर, बद्वा मतलब बांध कर, चल। सत्वरम, सत्वरम मतलब यहाँ शीघ्र के लिए आया है, चल सत्वरम। सा व्याघ्रा तथा कृत्वा, वह बाघ तथा मतलब वैसे ही कृत्वा करके, कैसा करके, अपने गले से ही किसको बांध लिया, उसको जम्बुक को अर्थात शृगाल को। काननम यह मतलब उस जंगल में वो दोनों क्या करे, चले। शृगालेन सहितम पुर्यांत व्याघ्रम दूरात दृष्ट्वा, शृगालेन सियार के द्वारा या सियार के साथ पुनः पुनः आयांतम, पुनः आते हुए व्याघ्रा बाघ को दूरात दूर से दृष्टवा देखकर बुद्धिमती चिंतितवती। अब बुद्धिमती ने एक बार तो बाघ को भगा दिया, दोबारा बाघ आ गया, दोबारा बाघ आ रहा था, अब उसको लगा कि ये तो अब तो श्रृगाल के साथ, सियार के साथ आ रहा है। जम्बो कृतोत्साहात व्याघ्रात कथम मुंचता, जम्बो कृतो मतलब जो सियार है वो उत्साहात मतलब व्याघ्रत बाघ से कथम मुंचता, वो कैसे भाग सकता था, क्योंकि बाघ से तो वो बंधा हुआ है। परम प्रत्युत्पन्नमति, प्रत्युत्पन्नमति जिसकी बुद्धि तुरंत काम कर जाए, जो तुरंत जवाब दे दे, जो तुरंत उपाय सोच ले, वो होती है प्रत्युत्पन्नमति। परंतु शीघ्र जिसके उपाय आ जाए, सा जम्बुक, वह जम्बुक सियार पर अक्षिपंत्यो अंगुलिया मतलब अपनी अंगुली से छेप, मतलब उस अंगुली की तरफ इशारा करते हुए, अंगुली की ओर अंगुली से इशारा करते हुए कहती है। तर्जन्या तो बाच मतलब अपनी तर्जनी से ऐसे इशारा करते हुए क्या कहती है, रे रे धूर्त, अरे अरे दुष्ट। यहाँ देखिए जम्बोकम अक्षी पंतन्य उंगलियां मतलब अपनी उसको अक्ष करके, लक्ष्य करके, अपनी तर्जनी की अंगुली से, मतलब अपनी तर्जनी की जो अंगुली है तर्जनी, उससे इशारा करते हुए कहती है, रे रे धूर्त, अरे अरे दुष्ट, त्वया दत्तम मह्यम व्याघ्रम त्रयम पुरा, अरे अरे धूर्त। अब उसने तुरंत दिमाग लगा लिया कि काम करते हैं, बाघ तो आ रहा है, इस बाघ जो श्यार है ना, श्रृगाल सियार, उस सियार को ही यहाँ पर हम क्या करते हैं कि सारा बनाते हैं, इसको ही हम एक मोहरा बनाते हैं। तो क्या कहते हैं, रे रे धूर्त, अरे अरे दुष्ट, त्वया तुम्हारे द्वारा दत्तम दिया गया मह्यम मेरे लिए, व्याघ्रम त्रयम पुरा, पुरा मतलब पहले, पहले तुमने मेरे लिए तीन बाघ दिए थे।
विश्वास अध्यायिक मानिया मतलब तुम्हारा आज तक तुम्हारा विश्वास करके अध्यायिक आज एक ही आनिया मतलब लेकर, यहाँ पर देखिए विश्वास्याध्यायिक आनिया, तो तोड़ेंगे जब हम तो ये कुछ ऐसे टूटेगा। देखिए यहां से आ गया विश्वास, फिर आ गया अध्य, फिर आ गया एक, और उसके बाद आया आनी। अर्थात क्या आया है कि विश्वास, तुम्हारे विश्वास से आज एक ही लेकर आए हो। कथम यासी वद अधुना, अब आज क्या बोलोगे तुम, कैसे तुम कुछ बोलो बताओ, आज कैसे तुम एक लाए हो बोलो। अब वो कह रहे हैं वद अधुना अर्थात अब बोलो कि पहले तो तुम मेरे लिए तीन बाघ लेकर आए, आज एक ही लेकर आए हो, अब बोलो। ये क्या था, उसकी प्लानिंग थी, ऐसा तो कुछ हुआ नहीं था, क्योंकि ऐसी प्लानिंग करके वो कहीं ना कहीं क्या हो रहा था, कहीं ना कहीं वो इस बात को बता रही थी कि ये भी मेरे साथ है। अब देखो इसका अर्थ, ये तुरंत प्रत्युत्पन्न मति अर्थात जिसकी बुद्धि तुरंत कार्य कर जाए, जिसको तुरंत उपाय सूझ जाए। सियार कह रहा है यदि ऐसा है तो फिर मुझको अपने गले में बांधकर शीघ्र चलो। बाघ ने वैसा ही कर जंगल को गया। सियार के साथ बाघ की पुनः आता बाघ को पुनः आता हुआ देखकर बुद्धिमती ने सोचा, सियार के द्वारा उत्साहित किए बाघ से कैसे मुक्त हुआ जाए। मतलब ये सियार के साथ बड़ा उत्साहित जो बाघ आ रहा है, इसको कैसे हम मुक्त करें, तो कैसे हम अपने उससे मुक्त हुए। परंतु तुरंत ही बुद्धि लगाने वाली उस महिला ने, मतलब प्रत्युत्पन्नवती वाली इस महिला ने सियार को आरोप लगाते हुए अपनी उंगली से डांटते हुए कहती है, हे दुष्ट, तुम्हारे द्वारा पहले ही मुझको तीन बाघ दिए गए हैं, विश्वास दिलाकर तुम्हारे विश्वास से आज एक ही लाए हो, अब बोलो, अब कैसे बोलो, यह कैसे किया तुमने कि तुम एक ही लाए। तो आप देख पा, सुन पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं कि कैसे बुद्धिमान उस वह स्त्री एक घने जंगल में है, बाघ और सियार दोनों सामने हैं और दोनों ही बलवान है, क्या कर पाती वो औरत और क्या कर पाते वो दो बच्चे, तुरंत उनको मार गिराते, तुरंत खा जाते। लेकिन उसने अपनी बुद्धि से इतना बलवानों को, हिंसक पशुओं को, वहां पर जानवरों को उसने क्या कर दिया, पछाड़ दिया, हम अपनी भाषा में कहें हरा दिया, डरा दिया और खुद बचकर निकल आई। तो ये है कि यहाँ पर बुद्धिमान ही बलवान हैं। इत्युक्त्वा धाविता, इत्युक्त्वा मतलब इतना कहकर, धाविता मतलब दौड़ते हुए, तूर्णम व्याघ्रमारी भयंकरा मतलब दोनों ही बड़े शीघ्रता से दौड़ते हुए कि बाघ को मारने वाली है। व्याघ्रो अपि सहसा नष्टा गलबद्धा श्रागा, मतलब बाघ भी अचानक से जो जो गलबद्धा श्रगाल का मतलब कैसा कि हम दोनों नष्ट होंगे तो गले में बंधे सियार को ही लेके दौड़ा। एवं प्रकारेण बुद्धिमती व्याघ्र जयात पुनरपि मुक्ता अभवत। एवं प्रकारेण मतलब इस प्रकार से बुद्धिमती व्याघ्र जाद भयात, व्याघ्र के डर से पुनरपि फिर से मुक्ता मुक्त हो गई। अतएव उच्यते, इसलिए कहते हैं बुद्धिर्बलवती तन्वी सर्वे कार्यासु सर्वदा, मतलब बुद्धिमान जो स्त्री है वो सभी कार्यों में कैसी है, हमेशा बलवान होती है। तो बुद्धि ही बलवती होती है, बुद्धिमान स्त्री हर कार्य में बलवान है, हर कार्य में वो श्रेष्ठ है। इतना कहकर शीघ्र आती हुई बाघ मारने वाली भयंकर स्त्री को देखकर बाघ भी अचानक गले में बंधे हुए सियार के साथ दौड़ पड़ा, आगे चल पड़ा। इस प्रकार बुद्धिमती ने बाघ के डर से फिर से क्या पाली, मुक्ति पाली। अतः कहते हैं हे तन्वी, हे स्त्री, सभी कार्यों में हमेशा तुम ही बुद्धि बलवती हो, सभी कार्यों में हमेशा जो तुम्हारा ज्ञान है वही कैसा है, श्रेष्ठ है। तो आपने यहाँ पर जो शब्दार्थ हैं ये पूरे पाठों के शब्दार्थ हैं। यहाँ देखिए, भार्या अर्थात पत्नी, पुत्र दय उपेता, दय मतलब दो, पुत्र मतलब पुत्र, दो पुत्रों के उपेता यहाँ पर साथ के लिए दिया है। पितु गृहम अर्थात पिता का घर, कानने मतलब जंगल में, कश्चित लक्ष्यते कोई लक्ष्य करते हुए, मत्वा मानकर, जगाद मतलब होता है कहा, विभज्य अर्थात अलग करके, भामनी मतलब रूपवती सुंदर, मुच्यते अर्थात छोड़ना, गुण प्रदेश मतलब होता है गुप्त प्रदेश, निज गले मतलब अपने गले में, सत्वरम मतलब होता है शीघ्र ही, बहुत अति, सत्वरम यहाँ पर शीघ्र जो कि शीघ्रता के लिए आया है। आगे है बद्धवा बांधकर, इति धन उक्त्वा, इति मतलब ऐसा, उक्त्वा मतलब कहकर, सर्व कार्येषु, सर्व कार्येषु मतलब सभी कार्यों में, सहसा मतलब अचानक, अत्युत्तम खाने के लिए। तो इतने सारे जो शब्द हैं ये आपके पाठ में आते गए। तो यहाँ पर हमने पाठ पढ़ा, पूरा पाठ समझा, एक एक शब्द से समझा। पाठ की अभी रीडिंग हुई है, हमने अर्थ समझा है, लेकिन पाठ के अभ्यास अभी भी बाकी हैं। तो पाठ तभी पूर्ण माना जाएगा जब हम इसके अभ्यासों को भी पढ़ेंगे। तो यदि पाठ में कोई ऐसा शब्द है जो आपको लग रहा है कठिन है तो आप कमेंट कीजिए कि इसको पूरा पढ़ा दीजिए, बिल्कुल पढ़ा दिया जाएगा। और यदि समझ में आया है तो बने रहिएगा, क्योंकि अगला वीडियो जो आएगा वो आएगा आपका इसके अभ्यासों को लेकर। Thank you so much.